हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो पता है कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो कहते हैं सुख जो है वो सुबह जैसा होता है। सुख है, सुख सुबह जैसा होता है, मांगने पर नहीं जागने पर मिलता है। तो चलिए जगते हैं और अपना स्टडी स्टार्ट करते हैं। तो इसके पहले जो है आपको इंडियन पॉलिट इंडियन इकोनॉमिक्स में करवा चुकी हूँ, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और आज मैं आपको इंडियन इकोनॉमिक्स करवाऊंगी। ये जो है जितनी भी एग्ज़ाम है, जैसे यूजीसी नेट का जो फर्स्ट पेपर रहता है उसमें भी इससे क्वेश्चन रहता है। उसके बाद आपका ये kvs का एग्ज़ाम हो गया, आपका सीटेट का सोशल साइंस हो गया, एस्टेट हो गया। तो ये सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को ध्यान में रख के बनाया गया है। जो इंडियन पॉलिटिक्स का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक सब है वो सबको हम करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि संविधान, भारत का संविधान, तो जानते हैं इंडियन पॉलिटिक्स में भारत का संविधान जान है। संविधान वह दस्तावेज होता है जिसके आधार पर किसी भी देश की शासन व्यवस्था संचालित की जाती है। भारतीय संविधान का निर्माण करने वाले संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 में कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों यानी रिकॉम रिकमेंडेशंस के आधार पर किया जाता है। संविधान का निर्माण, संविधान का निर्माण, भारतीय संविधान विश्व का सबसे विशाल लिखित संविधान है। इसके निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा था। इसमें आरंभ में 395 अनुच्छेद और 22 भाग और 8 अनुसूची थी। संविधान का निर्माण भारतीय जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों की संविधान सभा द्वारा किया गया। तत्कालीन संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या 389 निर्धारित की गई थी, जिसमें 292 ब्रिटिश प्रांत से, 93 देसी रियासतों से और 4 कमिश्नर क्षेत्रों यानी दिल्ली, अजमेर, मारवाड़, कुर्ग और ब्रिटिश बलूचिस्तान के प्रतिनिधि शामिल होने थे। प्रत्येक प्रांत के सीटों को जनसंख्या के अनुपात के आधार पर तीन प्रमुख समुदायों मुस्लिम, सिख और सामान्य में बांटा गया। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संपन्न हुआ था। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने संविधान सभा के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, जो कि अस्थायी तौर पर इस पद पर इस पद पर नियुक्त किए गए थे।
संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष तथा एस सी मुखर्जी को उपसभापति नियुक्त किया गया।
पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को प्रस्ताव किया, जो भारतीय संविधान की नींव थी। उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा के रूप में परिष्कृत यानी इम्बलिज्ड करने के लिए विभिन्न विषयों में संबंधित समिति का गठन किया गया, जिनमें सबसे प्रमुख डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में बनी सात समितियों वाली प्रारूप समिति थी। देश का पहली अंतरिम मंत्रिमंडल जवाहरलाल नेहरू, कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष, विदेशी मामले तथा राष्ट्रमंडल वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल गृह, सूचना एवं प्रसारण, बलदेव सिंह ये रक्षा, उसके बाद है सी राजगोपालाचारी शिक्षा, राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि, जगजीवन राम श्रम, आई आई चुंदरीगर वाणिज्य, जोगेंद्र नाथ मंडल विधि, जॉन मथाई उद्योग और आपूर्ति, सी एच भाभा खान एवं बंदरगाह, आसफ अली रेलवे, लियाकत अली खां वित्त, अब्दुल रब निश्तार संचार, गजनफर अली खां स्वास्थ्य। अब है प्रारूप समिति में डॉक्टर अंबेडकर के अतिरिक्त एन गोपाला स्वामी अयंगर, अल्लादी श्री कृष्ण स्वामी अय्यर के M Munshi, Mohammad Saadulla, D P Khaitan 1948 में इनकी मृत्यु के पश्चात टी टी कृष्ण कृष्णमाचारी नियुक्त और एन माधवराव यानी बी एल मित्र के स्थान पर नियुक्त अन्य सदस्य थे। अब है संविधान सभा और अध्यक्ष समिति और अध्यक्ष, जैसे प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, कार्य संचालन के थे के एम मुंशी, संघ संविधान और संघ शक्ति के थे जवाहरलाल नेहरू, मूल्य अधिकार अल्पसंख्यक और प्रांतीय संविधान के सरदार वल्लभ भाई पटेल। उसके बाद है प्रक्रिया वार्ता झंडा समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अल्पसंख्यक उप समिति एच सी मुखर्जी, सदन समिति पी पट्टाभी सीतारमैया और वित्त एवं स्टाफ एन एन सिन्हा। 26 नवंबर 1949 को संविधान अंगीकृत किया गया था, जिस पर 284 सदस्यों ने हस्ताक्षर किए। 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू किया गया, क्योंकि सन 1930 से ही 26 जनवरी का दिन संपूर्ण भारत में स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया जाता था, इसलिए 26 जनवरी 1950 को प्रथम गणतंत्र दिवस मनाया गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान के जनक के रूप में जाना जाता है। किनको? भीमराव अंबेडकर को। संविधान सभा की अंतरिम बैठक छब्बीस चौबीस जनवरी 1950 को हुई और इस दिन संविधान सभा द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया, यानी 1950 ईस्वी को। तो भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उसके बाद है प्रस्तावना। हम भारत के लोग, देखिए हमारे प्रस्तावना में क्या है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता, अखंडता सुनिश्चित सुनिश्चित करने सुनिश्चित करने वाली बंधुत्व बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख छब्बीस नवंबर छब्बीस नवंबर 1949 मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मा आत्मर्पित करते हैं, आत्मसमर्पित करते हैं। उद्देश्य प्रस्ताव के आधार पर संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार बी एन राव द्वारा प्रस्ताव किसके द्वारा? तो बी एन राव के द्वारा प्रस्तावना का प्रारूप तैयार किया गया। प्रख्यात संवैधानिक विशेषज्ञ एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना को संविधान का परिपत्र कहा। तो जो एन ए पालकीवाला है, ये कौन थे? प्रख्यात संवैधानिक विशेषज्ञ थे। इन्होंने हमारे संविधान, इन्होंने प्रस्तावना को संविधान का परिपत्र कहा। नेक्स्ट, संविधान नग्य और गम्य का मिश्रण। अब देखिए हमारे संविधान में बोल रहा है फोर्टी टूवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी तथा अखंडता शब्द जोड़े गए। संविधान की प्रस्तावना संविधान की कुंजी कहा जाता है। प्रस्तावना संविधान का भाग है। केशवानंद भारती वाद 1973 में इसे संविधान का अंग माना गया है। संविधान के स्रोत, भारतीय संविधान विश्व के विभिन्न संवैधानिक प्रावधानों और भारतीय शासन अधिनियम 1935 का परिष्कृत रूप है। भारतीय संविधान के विविध स्रोत जैसे किससे क्या लिए, जैसे ब्रिटेन, ब्रिटेन से क्या लिया गया है तो ब्रिटेन संसदीय शासन प्रणाली, कानून निर्माण प्रक्रिया, एकल नागरिकता, संसदीय विशेषाधिकार, मंत्रिपरिषद का लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व, राष्ट्रपति का संवैधानिक प्रमुख के रूप में अस्तित्व और अखिल भारतीय सेवा प्रणाली, द्विसदनीय व्यवस्था।
यह ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या लिया गया? प्रस्तावना, स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायिक व्यवस्था, मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनर्वलोकन, सर्वोच्च न्यायालय का गठन एवं अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद। देखिए इसमें ऐसे क्वेश्चन कर सकता है आपसे, जो सर्वोच्च न्यायालय का गठन एवं अधिकार जो है ये जो है किस कहाँ से लिया गया है, तो ये कहाँ से किस कहाँ से लिया गया है, इसका स्रोत क्या है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका है। उपराष्ट्रपति का जो पद है तो इससे संबंधित जो भी है तो वो किससे लिया गया है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। तो इसलिए हम लोग को ये बहुत डिटेल में अच्छी तरह से इसको माइंड में रखना चाहिए कि क्या क्या कहाँ से लिया गया है। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका से अगर इनमें से कुछ भी पूछता है तो संयुक्त राज्य अमेरिका होगा। जैसे प्रस्तावना कहाँ से लिया गया अमेरिका, स्वतंत्रता और निरपक्ष न्यायिक व्यवस्था ये भी अमेरिका से है, मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनर्विलोकन, सर्वोच्च न्यायालय का गठन एवं अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, ये सब अमेरिका का है। अब कनाडा से देखिए क्या लिया गया हमारे संविधान में, तो शक्तियों का जो विभाजन है ये कनाडा का है। संघात्मक शासन व्यवस्था एवं अवशिष्ट शक्तियों का केंद्रीकरण कनाडा से है। केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति, तो केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति भी कनाडा से लिया गया है। अब ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची, समवर्ती सूची जानते हैं, जो समवर्ती सूची ऐसा है ना, जो केंद्र सूची एक होता है और राज्य सूची होता है, तो जो दोनों में लागू किया जाना होता है, जो दोनों में पालन किया जाता है उसको समवर्ती सूची में रखा जाता है। दोनों सदन, और ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, व्यापार वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता। उसके बाद है जापान, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है वो जापान से लिया गया है। संयुक्त संघ रूस, मौलिक कर्तव्य और नियोजन प्रणाली प्रस्तावना में न्याय का जो आदर्श है ये सब सोवियत संघ से लिया गया है। दक्षिणी अफ्रीका संविधान संशोधन प्रणाली, जो संविधान संशोधन प्रणाली है दक्षिणी अफ्रीका से लिया गया है। आयरलैंड राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति और राज्यसभा में सदस्यों का मनोनयन, ये आयरलैंड से लिया गया है। अब देखिए भारत की संविधान की क्या है अनुसूचियां, क्या क्या अनुसूची हैं। पहली अनुसूची, इसमें भारतीय संघ के घटक राज्यों यानी 29 राज्य और संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख है। दूसरी अनुसूची, इसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों को प्राप्त होने वाले वेतन, भत्ते और पेंशन आदि उल्लेख किया गया है। यानी दूसरे में क्या है, पेंशन, राज्य व्यवस्था में जो पेंशन देगा वो है। पहला में देखिए जैसे शुरू होता है, भारतीय संघ का घटक क्या है, राज्य है, 29 राज्य है और सात संघ शासित प्रदेश हैं का उल्लेख है। तो अब अगर उस प्रदेश उनतीस राज्य है तो अब उससे संबंधित ही होगा, यानी भारतीय राज्य व्यवस्था में विभिन्न जो पद है, पदाधिकारी को जो प्राप्त होने वाले वेतन भत्ते हैं वो है दूसरी में। तीसरी में देखिए, इसमें विभिन्न पदाधिकारियों द्वारा पद ग्रहण के समय, अब देखिए पदाधिकारी का वेतन मिल गया, भत्ता मिल गया, तीसरे में क्या आ गया, उसमें पद ग्रहण आ गया कि पद ग्रहण के समय जो ली जाती है शपथ, तो वो तीसरे अनुसूची में है। चौथी अनुसूची, चौथी अनुसूची इसमें राज्यों और संघीय क्षेत्रों की राज्य व्यवस्था, राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है। पांचवी अनुसूची, इसमें विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख है, जो अनुसूचित क्षेत्र हैं और अनुसूचित जनजाति हैं। छठी में इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है। पांचवें के बाद आता है, छठी के बाद सातवीं अनुसूची, सातवीं में है, इसमें केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के बंटवारे के बारे में दिया गया है। इसके अंतर्गत तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, जो थोड़ा देर पहले मैं आपको बोल रही थी कि संघ सूची और राज्य सूची का जो दोनों में जब पालन किया था वो समवर्ती सूची में होता है। अब देखिए डिटेल में बता रहे हैं। संघ सूची, इस सूची में दिए गए विषय पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। संविधान के लागू होने के समय इसमें 97 विषय थे, यानी जब लागू हुआ था, लेकिन वर्तमान समय में इसमें 100 विषय हो गए हैं। तो ये जो है नोट करने लायक बात है। राज्य सूची में आते हैं, इस सूची में दिए गए विषय पर राज्य सरकार कानून बनाती है। राष्ट्रीय हित से संबंधित होने पर केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है। संविधान के लागू होने के समय इसके अंतर्गत 66 विषय थे जब लागू हुआ था हमारे संविधान तब। वर्तमान समय में इसमें 61 विषय यानी घट गया है, पहले छियासठ था, अब इकसठ विषय है राज्य सूची में। समवर्ती सूची में आते हैं, इस, इस सूची में दिए गए विषय पर केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं। संविधान के लागू होने के समय समवर्ती सूची में 47 विषय थे, वर्तमान समय में इसमें 52 है, यानी इसमें क्या हुआ है, बढ़ा है, यानी दोनों में बढ़ा है, 40 से 52 विषय हो गया। अब देखिए हम लोग आठवीं अनुसूची में चलते हैं, इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। तो जो ये क्वेश्चन है ना, ये एक बार सीटेट में भी किया गया था, जो बंगाली पेपर है उसमें, कि संविधान में कितनी भाषाएँ हैं, और बाद में ऑप्शन में आ गया था कि तेईस भा वो लोग चौबीस भाषाएँ बोले थे, तो वो गलत हुआ। बाद में यूजीसी फिर करेक्शन करा तो सही जब आंसर किया है तो उसमें बाईस ही है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को माइंड में रखिए कि जो संविधान है उसमें, और मैंने ये करके आया था, बाईस भाषा ही हैं। तो इसको बाईस भाषा में देखिए क्या क्या आता है, असमिया, बंगला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पं, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, बोडो, मैथिली, तो देखिए गाइस, यहाँ एटीन नंबर का जो है दिख नहीं रहा है, तो इसमें जो है ना उर्दू हो जाएगा। क्या हो जाएगा एटीन में? उर्दू जो है उर्दू हो जाएगा। और नाइनटीन में है बोडो, बीस नंबर में है मैथिली, इक्कीस में संथाली है जो दिख नहीं रहा है, क्या है? संथाली। उसके बाद आ जाएगा ट्वेंटी टू में डोगरी, यानी बाईस में डोगरी है।
हो गया।
नौवीं अनुसूची, नौवीं संविधान में यह अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम 1951, यहाँ पे देखिएगा इस लिखा हुआ है 1951 1951 द्वारा जोड़ी गई। इसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है। इस अनुसूची में सम्मिलित विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, लेकिन 2007 में उच्चतम न्यायालय ने यह फैसला दिया कि दो चौबीस अप्रैल 1973 यानी केशवानंदन भारती केस के बाद के बाद इस सूची में शामिल विषयों की समीक्षा कर सकता है। यानी अब जो है इसमें क्या हो सकता है, शामिल हो सकता है। अब देखिए दसवीं अनुसूची, यह संविधान के बावनवें संशोधन 1985 द्वारा जोड़ी गई। इसमें दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है। ग्यारहवां अनुसूची, यह अनुसूची संविधान में सेवेंटी थ्रीवें संशोधन संवैधानिक संशोधन 93 द्वारा द्वारा 93 द्वारा जोड़ी गई। इसमें पंचायती राज संस्थाओं को कार्य करने के लिए 29 विषय प्रदान किए गए हैं। कितने विषय? 29। अब बारहवीं अनुसूची, यह संविधान संविधान यह अनुसूची संविधान के सेवेंटी फोरवें संवैधानिक संशोधन 93 द्वारा जोड़ी गई। इसमें शहरी क्षेत्रों की स्थानीय स्वशासन संस्था कार्य करने के लिए 18 विषय दिए गए हैं। तो स्टूडेंट अभी जो है गाइस इतना करवाए हैं आपको, अनुसूची करवाए हैं। इसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो में हम संघ और राज्य क्षेत्र के बारे में विस्तार से, नागरिकता क्या है इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। तो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि मैं रोज़ का रोज़ अपलोड करती हूँ तो वो ज़रूर देखे। Thank you.